गुड मॉर्निंग स्टूनेंट्स प्रत्वी के भूगर्विक इतिहास के अध्यन के अंतरगत पिछले व्यक्षानों के अंदर हम जो हमारा हमारे जो पूराने जो कल्प हैं उनका हम अध्यन कर चुके हैं जिसमें मुख्यत हमने आद्धे कल्प पेलो जोईक मेजो जोईक औ अध्यन कर चुके हैं आज हम अध्यन करेंगे नूतन कल्प का जियोलोजिकल टाइम स्केल को मुख्यता है पांच भागों के अंदर माटा गया है आद्धे कल्प पेलो जोईक मेजो जोईक सेनो जोईक और नूतन कल्प या इसको नियो जोईक के नाम से भी जाना जाता है अध्य कल्प को दो पिरियड के अंदर आर्केन और प्रीकेंब्रियन के अंदर पेलुजोई को केंब्रियन, ओर्डोविसियन, सिलूरियन, डेवोनियन, कार्बोनिफरस और पर्मियन शक्क के अंदर मेजोई कल्प को ट्रियसिक, जुरेसिक और क्रिटेशियस शक्क के या पि के अंदर और जो नूतन कल्प है इसको प्लिस्टो सीन और होलो सीन या आधुनिक शक के अंदर विभाजित किया गया है यूग के हिसाब से आधे कल्प को किसी भी यूग का नामकरण नहीं दिया गया है प्रत्वी का निर्मान जैसे कि हमने पिछले वैख्यानों में बात की जब निर्मान हुआ था तो प्रत्वी आग का गोला थी धीरे धीरे यह तरल और ठोस्व ठंडी हुई और वर्तमान स्वरूप इसने धारन किया तो इस टाइम स्केल के अंदर हम यहीं पढ़ रहे हैं कि प्रत्वी ने निर्मान से लेकर अब तक यह स्वरूप किस प्रकार निर्धारन किया और प्रत्वी के ऊपर जो जल स्थल यानि प्रत्वी का जो बहुतिक स्वरूप है यह किस प्रकार निर्धारित हुआ या इसमें कौन-कौन से परिवर्तन आये इसके पशात प्रत्वी के ऊपर जो यह जो वर्तमान जीवन हमें वनस्पतियों और जीवों कि अध्यन किया था पिछले व्याख्यान के अंतरकत तो हमने ये देखा कि प्रथवी के उपर विभिन प्रकार की हल चले हुई नहीं हुए और हईड्रोज़न और सीजन संहयोग दे वायू gratis के अंदर एकत्रित होती गई और उसके परफ्षात प्रथम रेनफॉल या बारिश हुई और उसके बाद निरंतर बारिश हुई जिसके कारण छोटे-चोटे गड्डों में पानी भरा वाशपी प्रण हुआ और उसके प्रत्वी के ऊपर निरंतर हल्चले हुए और उन हल्चलों के दुआरा विभिन प्रकार की परवच्रेणियों का निर्मान हुआ और स्थलिय भागों के मद्धे जल के भढ़ने से महासागर और जो उच भूबहाग थे वो महादवीपों के अंदर परिवर्ति हुए इनकी स्थिती जो है यानि महादवीपों की स्थिती भी जो है वो एक नहीं एक निश्चिस्थान पर नहीं रही है इनकी location में भी निरंतर खिसकाव या परिवर्तन हुआ है तो प्रत्वी के उपर बार बार पैंजिया या एक लेंड मौस बने इनमें विखंडन हुआ और वर्तमान में जो अंतिम जो हमारा पैंजिया था उसके पश्चात जो हमारे महत्वी पूर महासागर जो है इनका वर्तमान स्वरूप जो है वो निर्धारित हुआ तो यह सब अध्यन जो है जो परिवर्तनों का अध्यन है यह हम प्रत्वी के उपर जो शैले हैं उन शैलों के अंदर जो फोसिल्स या जिवाश्म जो पाये जाते हैं उन जिवाश्मों के अधियन के दریड़ा हम ये जिवाश्मों की तरियं के ञत्र Tillल कोण इसमें सबसे उप्यूक्त मेथड़ और प्रत्वी के आयूका ऐन्य किया गया ठाक्षा, प्रत्वी हमने अध्य हें प्रत्वी के कि स्थल्थ पर 9- स्थल्प पर पहले जीवन नहीं था, सागरों से जीवन जो है वो स्थली ये भाग पर आया और चोटे जीवों से बड़े जीवों के अंदर परिवर्तित हुए और उसके पश्चाद प्रत्वी के ऊपर चोटे जीवों से बड़े विशाल काय जीवों के अंदर ये परिवर् बारे में हम अध्यान करेंगे इसको हम चतुर्त यूग या कवाटनरी इपो के नाम से भी जानते हैं इसको दो भागों के अंदर या उप्विभागों के अंदर विभाजित किया गया लगत कि यह है ब estás से about कर continents प्रत्वी के उपर 10,000 वर्ष तक राज रहा था हम कहें कि इसकी अवदी इतनी थी इस काल की हम मुख्य विशेष्टाओं की हम बात करें तो इस यूग की सबसे बड़ी विशेष्टा थी भूपटल पर या प्रत्वी के सतय पर हिम चादर की स्थिती यानि ग्लेशियेशन प प्रत्वी के सभी महद्वीपों पर हिम की चादर का विस्तार था जैसे उत्री अमेरिका, यूरोप, एशिया, अंटार्क्टिका और हिमाले भी हिमाच्छादित था तो यानि प्रत्वी के अधिकांश भागों पर हिमाच्छादन था क्योंकि तापमान चाय स्पीरिड के करके अंदर कम हुआ और इस हिमानी करण के करण सागरतल के अंदर गिरावट आई क्योंकि सागरों का अधिकांश जल जल्ज है वो हिम के अंदर परिवर्तित हो गया था और इसी कारण स्थलिय भाग पर अत्य दिक हिम के जमाव के कारण भार में व्रदी वी और भार में व्रदी होने के कारण स्थलिय भागों में बेभी धसाव हुआ तो इस भाग के अंदर हम बात करें तो सागरिय जल जो है वो हिम में परिवर्तित हो गया और स्थलिय भाग जो है उनके अंदर नीचे की और धसाव प्रारम हुआ इस काल के अंदर अलग-अलग महद्वीपों के अंदर अलग-अलग हिम चादरों का फैलाव हुआ तो सबसे पहले हम देखें उत्री अमेरिका में तो उत्री अमेरिका में हिम चादर का फैलाव जो है वो चार विभिन समय में हुआ था जिने चार उप हिम हिम युगों के अंदर विभाजित किया गया था और उनका नामकरन जो है, classification जो है या नामकरन जो है उन क्षित्रों के अधार पर किया गया जहाँ हिमचादरों का अधिक्तम विस्तार था तो क्रम से इनके नाम हम देखें तो खासकर नेब्रासकन जो नेब्रासकन ख्षित्र पर फैली वी जो हिमचादर थी दूसरे को हमने percent नाम दिया जो qualified in ूरस इसी प्रकार से इलिनॉई आयोवा और विस्कॉंसिन यह सारे के सारे सेंक तरजे अमेरिका के क्षेत्रे हैं और इन क्षेत्रों पर हिम चादर का विस्तार था और इन क्षेत्रों के नाम पर ही इस Glaciation जो शीर जो थी इनका नामकरण किया गया है अगली चीज हम देखें तो इस चीज के अक्षेतर में हम बात करें काल के अंदर तो वह है इंटर ग्लेशेशल पीरियड जिसको हम अवांतर हिम्यूग के नाम से जानते हैं इंट्र ग्लेशेशल पीरिड जो है इसको हम खास कर दो हीम यूग के मद्दे का जो हीम रहित यूग होता है इसके नाम से जानते हैं जो प्रमुक इंट्र ग्लेशेल पीरिड जो थे ये समुत राज अमेरिका के अंदर यह है अफ्टोनियन तो अफ्टोनियन अवांतर हिम्यूग था खासकर नेबरासकन और कंसास प्रांथ के मद्दे दूसरा जो पीरिड है यह है यारमाउथ अवांतर हिम्यूग यह था कंसास और इलिनॉइस के मद्दे और तीसरा जो इंटर्ग्लेशियल पीरिड है यह संगमन यह इलिनॉइस और विन्सकॉंसिन प्रांथ के मद्दे था तो संयूग तरज अमेरिका या USA की हम बात करें तो USA के अंदर मुखे ता है पांच हिम यूग आए जिसके मद्दे जो है तीन जो है मुखे अवांतर हिम यूग जो है वो माने गए हैं इसी तरह से हम यूरोप के उपर बात करें यूरोप महद्वीर की बात करें तो यूरोप के जो मुखे हिम यूग है यह है गुंज, मिंडेल, रिस और पुर्ब यह चार मुख्य हमयूग जो हैं वे यूरोप में माने गए हैं और खास कर जो यूरोप के हिमयूग है इनका धेन पैंक और ब्रुकनर के दौरा किया गया है इसी के साथ हम देखें तो जो ये Glaciation period आया या जो ये Glacial period आया इसमें कई अलग प्रकार की स्थलाकरतियों का निर्मान हुआ जिसमें हम सबसे पहले उत्री अमेरिका की जो Great Lakes हैं जो पाँच हमारी व्रहत जील हैं इनका निर्मान हिम के पिघल्ले के पस्चात हुआ है तो हिमानी के पिघल्ले से धरातल के उपर अनेक प्रकार की टोपोग्राफी जो है ये नजर आई और खासकर यूज से की जो पाँच जीले जो कनाड़ा और स्वेंफ राज अमेरिका दोनों ही देशों में आधी आधी इनका निर्मान हुआ इसके साथ ही जो नौर्वे, स्वीडन, स्वीर्जर्लेंड और उत्री इटली की जो जीले है ये भी इन ग्लेशियल पीरिट के अंतरगत हिम्नदों के द्वारा इनका निर्मान हुआ जीलों का निर्मान हिम नदों के द्वारा उत्वाटन की करिया के द्वारा हुआ है। इसके साथ हिम चाधर के उतार के कारण नौरवे के अंदर फ्योड तठ्थ हैं, यह बने हैं। इसके अलावा हम बात करें, तो सकेंडी नेवयक्षित्र जो है जो कोरल्स जो थे प्रवाल बित्यां थी उनका विनाश हुआ और हिम के पिगलने पर उन्हें इनका विकास हुआ तो साथ ही अगली विशेष्टा हम इस काल की देखें तो दीरे दीरे तापमा नदीख होने के कारण सागर तल जो हैं हिम के पिगलने से उच्छ होने लगे और स्थलिय भागों की हिम पिगलने से प्रेशर कम होने के कारण भार कम होने के कारण स्थलिय भागों की उचाई में भी बड़ोत्री होने लगी इसके अलावा साग्रों मेह मानी करण के कारण जो प्रवालों का विनाश हुआ था वो गरम जलवायू आने के पश्चात पुन है उनके जो कोरल्स हैं उनकी कोलोनीज के अंदर प्रसार उनका विकास होने लगा इसका हिम्यूक का खासकर वनस्पतियों पर अधिक प्रभाव नहीं हुआ हम कह सकते हैं कि वनस्पतियां प्रभावित रही और जलिये जीवन जो हैं वो इस काल के अंदर वर्तमान समय अनुसार था जो ओशन्स के अंदर या सीज के अंदर जिस प्रकार की मचलियां और अन्य जीव जो पाए जाते हैं वो इस काल के अंदर बन चुके थे धरातल की हम बात करें तो धरातल पर मानव बंदर सरद्रशे मानव जो है उसका अफरीका में जन्म हुआ और वहां से इसका यूरोप और एशिया की और स्थानांतर हुआ और ये बंदर मानव सरद्रशे बंदर जो था ये खासकर शिकार है तू पत्थर के ओजार जो है इसने बनाने शुरू कर दिये थे और हिम्यूग और अवांतर हिम्यूग के उकारण जीवों के अंदर एक बड़े पैमाने पर माइग्रेशन या स्थाना अंत्रन हुआ क्योंकि जैसे हिम्यूग आता गया जीव जो है वहां से गरम शित्तनों की ओर माइग्रेट करने लगे और इसके अलावा हम जीवों के विकास के हम बात करें जो जो वर्तमान हमारी हाथ वर्तमान जीव जैसे हाथी गोड़ा बैल जो हैं इनका विकास इस काल के अंदर हो च तो हिमानी करण के फलसुरूप खासकर यूरोप की हम बात करें तो वहां जो मुलाइम वनस्पतियां जो थी यूरोप में नश्ट हो चुकी थी और केवल जो कठोर वन जैसे ओक है विलो पोपलार एल्म जो है यही बचे इसके अलावा अन्य जो सॉफ्ट वेजिटेशन जो थी वह समाप्त हो चुकी थी इसके अलावा उत्री अमेरिका और एशिया की अधिकांश वनस्पतियां जो है इस काल में प्रभावित रही क्योंकि यह खासकर दक्षिन में है और यहां की जलवायू जय थोड़ा सा अधिक करम थी यूरोप की अपेक्षाक्रत और इस काल के अंदर परिवर्ति हो तो अगला शक्या पीरियड जो है वो होलोसीन शक इसकी अवधी जो है वो वर्तमान समय से 10,000 वर्षपूर मानी गई है यानि सबसे नया पीरियड है यानि हम जिस पीरियड में निवास कर रहे हैं हमारा कुन सा पीरियड है होलोसीन पीरियड तो इसक इसको पोस्ट प्लिस्टोसिन या पोस्ट ग्लेशियल पीरियड भी कहा जाता है। इस खाल के प्रारम में जो ओओर बहुता यूँः चादर चायए यौदा two BrLS उटिज का सटीय। प्लिस्टो सिन पीरेड में ब्रिटेन जो है वो यूरोप से जुड़ गया था लेकिन हिम्प के पिगलने से वो यूरोप से अलग हो गया जैसे कि हमें वर्तमान समय में हमें वो अटलांटिक महासागर के अंदर यूरोप के पश्चि में नजर आता है जलवायू की बात करें तो होलो सीन पीरिड तक आते आते पूरे विश्वे की जलवायू है वो समान हो चुकी थी उत्री अफ्रीका, मद्यपूर्व, एशिया में अत्यदिक शुष्टा के कारण या ड्राइनेस के कारण मरुस्थलों का निर्मान हुआ तो खास कर हम बात करें तो यह सहारा है, अरव का मरुस्थल है, अफगानिस्थान और ठार का मरुस्थल है, भारत और पाकिस्थान का, यह ज़्यादा पूराने नहीं है, इनका निर्मान लगबक 10,000 वर्ष पूर हुआ है उससे पहले धरातल के उपर या हम बात करें कि इन महादविपों पर ये मरुस्तल नहीं थे जलवायू शुष्क होने के कारण इन मरुस्तलों का निर्मान हुआ तो जलवायू में परिवर्तन के कारण खास कर गरम जलवायू होने के कारण यूरोप में पुनह वनों का विस्तार प्रारंब हो गया इसके साथ ही सागर्य जीव वर्तमान वस्था को प्रारंब प्राप्त हो गये और स्थल पर मानव ने गुफाओं से बाहर निकल कर मानव ने करशी करना प्रारम किया और पशु पालन करना प्रारम कर दिया तो मानव पहले गुफाओं में और गुफाओं से खासकर जो नदी खाटी प्रदेश जहां पर जल उपलब था वहां पर उसने अपनी बस्तियां बनाई और बस्यां बनाने के पश्चात उसने पहले मनुश्य कच्चा मास खाता था और स्थाई निवास बनाने के पश्चात उसने क्रशी कारिये प्रारम करके फसलोत पादन करके फसलों का उपयोग प्रारम किया और साथ ही क्रशी कारिये के लिए और स्वेन के उपयोग हितु पशुपालन प्रारम किया तो हम मानव की स्ट्री हम देखें तो मानव का प्रत्वी के उपर जो इतियास है वो दस अजार वर्ष से जादा पुराना नहीं है उससे पहले मनुश्य जो है वो कंद्राओं में गुफाओं में रहता था और पश्यों का शिकार करके कच्छा मास खाता था और वरत्मान हमारी जो प्रजाती है यह होमो सेपियन्स तो जो होमो सेपियन्स जो है यह प्रत्वी के उपर 10,000 वर्ष से पुराने नहीं है उससे पहले जो मानव जो था उनको हम अलग-अलग स्पीशीज के नाम से जानते हैं तो मानव का जन जो है वो अफरीका में माना गया है और अफरीका से ही माइगरेट होकर दूसरे महाद्यूप मोई जैसे एशिया, यूरोप और यूरोप से अन्ने उत्री अमेरिका, दक्शिनी अमेरिका और आस्ट्रेलिया इनकशित्रों की और माइगरेट हुआ वरतमान में हम देखें तो उत्री अमेरिका के जो रैड इंडियन्स हैं, नेटिव्स जो हैं, वो बहुती सीमित हो चुके हैं तो प्रत्वी जो लगबग प्रत्वी का जो निर्मान लगबग चार से पांच अरफ वर्ष के मद्धे माना गया है तो उस समय जो प्रत्वी जो थी वो आग का गैस ये गोला थी फी तरल फिर दीरे दीरे ठंडी ठोस हुई शुरुआत में इतनी अधिक गरम थी कि प्रत्वी के उपर जीवन संभव नहीं था ठंडी होने के पश्चात जैसे ही जल का निर्मान हुआ वर्तमान जो वायू मंडल है जो जीवन के लिए हमें चाहिए जिस प्रकार की हाइडोजन गैसे जो इनको रैशो चाहिए इस वायू मंडल का निर्मान हुआ और फिर प्रत्वी के उपर जल के अंदर जीवन का निर्मान जल से स्थल की और जीवन और पहले जीवन जो है वो एक कोशी की है फिर एक कोशी की से बहु कोशी की है और दीरे दीरे उससे छोटे जीव और छोटे जीवों से बड़े जीवों का यानि पहले एकशिरू की ज जो जल और स्थल दोनों पर रह सकते थे जो वर्दमान में जिसे मेंडर है से लमेंडर है इस प्रकार के जीव जो है रुपांत्रीत हुए इसके पश्चात इन से एंफीबियन से रेप्टाइल्स यानि रेंगने वाले जीव और एक बार प्रतिवी में खास करम बात करें तो जूर्षिक पीरियड के एक आल में जो रेप्टाइल्स यो थे अत्यतिक विशाल का डाइनासॉरों के रूप में थे और उसके पश्चात इस डाइनासॉर भी विलुप्त हो गए और उसके पश्चात डाइनासॉर से हमारे एवीज जो है बड्स जो है इनका निर्मान और जैसे जैसे प्रत्वी के उपर वेज़िटेशन आतीगी, जीवों के अंदर रुपान'Thran जो होता गया और वर्तमान जो मानव है इसमें भी दीरे-दीरे प्रत्वी के उपर आपने भी देखा होगा कि कोई भी परिवर्तन जो है वो स्थाई नहीं है इसमें निरंतर परिवर्तन आ रहा है तो वर्तमान जो महद्रीप इनकी स्थितियों में भी परिवर्तन आ रहा है और जैसा कि आ चाहने वाले हो सकता है लाक कोड़ों वर्ष पश्चात जो हम, हमारा जो बोर्डी बिल्ड अप है, हमारा जो स्ट्रक्चर है, इसमें भी परिवर्तन हो जाये। तो यह तो था हमारा प्रत्वी का भूगर्बिक इतिहास। इसमें हमने प्रत्वी के निर्मान से लेकर वर्तमान समय तक कैसे कैसे प्रत्वी के उपर महादवीपों का महासागरों के उपर परिवर्तन आये और जीव जो है लाइफ जो है प्रत्वी के उपर किस प्रकार से आई कौन कौन से समें चेंजेज हुए और जलवायू जो है व झाल झाल